जन्पद में आज साथ नए पाजिटिव के रिपोर्ट हुए हैं इस परकार पूरों से लेकर के खुल जन्पद में अब 49 पाजिटिव केस होगे हैं इन 49 पाजिटिव केस में 12 केस दिश्चार्ज हो चुके हैं और 37 अब एक्टिव केस हैं इन में से चार आजमगड में हैं और आज जो साथ आए हैं उनको बसंत पूर्ट एलवन प्रिजल्थी में लाकर के आईशलेक किया जाए हैं इन 49 केसे में अब कुल एक्टिव कंटेनमेंट जोन 34 हो गए आज के साथ केसिज में एक्टिव से ही कंटेनमेंट जोन दोसित था और कुल नए आज के साथ केसिज के करण पांच नए कंटेनमेंट जोन बने हैं इसके अतरिक्त जो पूरों से आईशलेशन में हैं बसंत पूर में उनमें से 20 अब्यक्तियों की सेकेंड सेंप्लिंग की रिपोर्ट आज अपेक्षित है और उनकी इस्तिती को देखते हुए उनमें कोई लक्षण नहों होने के इस्तिती को देखते हुए, उनके स्वास्त को देखते हुए, हम आसा करते हैं कि ये 20 के 20 केस अब निगेटिव आएंगे और अधिक से अधिक संख्या में हम निगेटिव करके और इन वेक्तिम को घर बेज सकेंगे, धन्यवाद।